Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 11। A shopkeeper marks his goods in such a way that after allowing a discount of 25% on the marked price, he still makes a profit of 50%. Find the ratio of the C P to the S P, sorry, to the M P. तो यहाँ पर रेशियो निकालना है C P और M P में। और shopkeeper पहले पहले क्या करता है कि अपने गुड्स को मार्क कर देता है कि मैं इतने में बेचूंगा, ठीक है, सारे गुड्स को। लेकिन वो बेचता है जब, तो discount जब देता है वो 25% का, ठीक है, जब बेच रहा है तो 25% क्या कर रहा है, discount दे रहा है, फिर भी ही still makes a profit of 50%, फिर भी इसको 50% का Profit हो रहा है। तब बताना है कि C P और M P में क्या रेशियो होगा। देखिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन हो जिसमें C P, S P और M P इन तीनों कॉन्सेप्ट का यूज कर दे, तो तुरंत आप क्या करिए, आपको ये डायग्राम बनाना पड़ेगा। मीन्स पहले लिखिए C P, फिर लिखिए उसके बाद M P और फिर लिखिए S P, ठीक है। क्यों ऐसा लिखना पड़ेगा? क्योंकि इन तीनों से रिलेशन है हर चीज का। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, C P और S P की बात जब करेगा ना, यहाँ पर क्या आप करोगे या कोई भी करेगा, तो C P और S P की जब बात होगी तो Profit परसेंट और Loss परसेंट आएगा। मतलब यहाँ पर है Profit परसेंट का कॉन्सेप्ट, मतलब C P और S P का यूज करके हम Profit परसेंट कैलकुलेट करते हैं, या फिर आप सोच सकते हैं ऐसे कि C P और S P एक दूसरे से Profit परसेंट से रिलेटेड है। मतलब ये तीनों quantities C P, profit percent and S P, ये तीनों क्वांटिटीज जो हैं एक दूसरे से रिलेटेड हैं। अब यहाँ पर जो M P है वह S P से कैसे रिलेटेड है, मतलब सेलिंग प्राइस से। देखिए यहाँ पर discount, यहाँ पर जब आएगा discount, तो discount यहाँ पर है 25% का, ठीक है। तो 25% का discount जब यहाँ पर आ गया, तो ये discount जो शब्द है, छूट जब होती है तो हमेशा M P पर होता है, मार्क्ड प्राइस पर। तो मार्क्ड price, सेलिंग price और discount, ये तीनों एक एक दूसरे से क्या है, रिलेटेड हैं। तो इन तीनों का कॉन्सेप्ट हम एक साथ यूज करते हैं, और C P, S P और Profit परसेंट या फिर C P, S P और Loss परसेंट, इन सब का यूज करते हैं एक साथ। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें क्लियर हो जाता है कि कैसे करेंगे। देखिए, हमें निकालना है C P, उसके बाद निकालना है M P और उनका रेशियो निकाल लेना है। तो हम क्या करेंगे, C P निकालेंगे S P के टर्म में, क्योंकि Profit परसेंट दिया हुआ है यहाँ पर। Profit परसेंट जो है वो दिया हुआ है 50%, मतलब कि 50% का इसको Profit हो रहा है। तो Profit परसेंट पता है और S P पता है, तो आप C P निकाल सकते हैं। खैर S P नहीं पता, लेकिन S P के फॉर्म में हम निकाल सकते हैं। तो S P को हम मान लेंगे एक्स, एक्स रुपीज़, ओके, फिर हम सॉल्व कर लेंगे। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर पहले हम मान लेते हैं S P को, let S P of S P of the goods is equal to X rupees. मान लीजिए एक्स रुपीज़ है एस पी, तो एस पी आपको मिल गया और यहाँ पर Profit परसेंट भी मिल जाएगा क्योंकि ये दिया हुआ है आपको Profit परसेंट। तो profit percent is given as fifty percent, ठीक है। तो आपको मिल गया एस पी और Profit परसेंट। तो यहाँ पर आप जो है निकाल सकते हैं C P, क्योंकि हमारा C P, S P और Profit परसेंट जो है एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। तो फार्मूला आप पढ़े हैं बिल्कुल ही कि C P बराबर होता है एस पी में मल्टीप्लाई करते हैं hundred upon hundred plus profit percent से, Profit परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा क्या, एस पी कितना है, एस पी आपका है X, X multiplied by hundred upon, यहाँ मिलेगा हंड्रेड प्लस Profit परसेंट में फिफ्टी, मीन्स मिल जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी, राइट। तो यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा ये जीरो से जीरो और यहाँ पे फाइव से फिफ्टीन, फाइव टू टेन, ओके। तो यहाँ पे आ जाएगा क्या, two x upon three, okay. तो इसको हम लिख लेते हैं एक बार और, it implies हो जाएगा C P is equal to two x upon three rupees, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, C P तो हमने निकाल लिया, अब निकालना पड़ेगा हमें M P, ठीक है। तो M P के लिए क्या फॉर्मूला होता है, तो हमें क्या दिया हुआ है M P के लिए, देखिए यहाँ पे S P हमें पता है ना, तो लिख सकते हैं फिर से यहाँ पर कि since S P is equal to X rupees and और डिस्काउंट परसेंटेज दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पर दिया हुआ है discount percent is equal to क्या दिया हुआ है, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव परसेंट ये आपका है ट्वेंटी फाइव परसेंट। देखिए एस पी पता है और डिस्काउंट परसेंट पता है तो आप निकाल सकते हैं यहाँ पर M P, ठीक है, मार्क्ड price. तो मार्क्ड price का फॉर्मूला जो होता है वो होता है S P multiplied by hundred upon hundred minus discount percent. हमने ये फॉर्मूला डिराइव किया था। यदि आपको ये डेरिवेशन जानना है तो आप जो है इस वीडियो के, इस, ये जो वीडियो है जिस प्लेलिस्ट से देख रहे हैं आप, उस प्लेलिस्ट का पहला जो वीडियो है ना उसमें मैंने इसको डिराइव किया हुआ है, तो उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, एस पी कितना दिया हुआ है, एक्स, एक्स इंटू यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड अपान, ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस डिस्काउंट कितना है, तो इसको हम यहाँ से लिखे तो सही रहेगा, इसको हम मिटा देते हैं, यहाँ से लिखते हैं ऐसे करके इक्वल टू यहाँ हो जाएगा X multiplied by hundred upon यहाँ हो जाएगा हंड्रेड माइनस और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव लिख देंगे केवल, और यहाँ पे हो जाएगा X multiplied by hundred upon यहाँ हो जाएगा सेवेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव थ्री जा क्या होता है सेवेंटी फाइव होता है, और ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, तो मिल जाएगा ये आपको फोर एक्स अपान थ्री, rupees, right. तो M P मिल गया हमें इतना, तो हम यहाँ पर इसको मान सकते हैं फर्स्ट, फर्स्ट इक्वेशन ये है C P is equal to इतना, और यहाँ पर इम्प्लाइज मिल जाएगा M P is equal to four x upon three rupees, और इसको मान लेते हैं हम सेकेंड। तो इक्वेशन फर्स्ट को हम डिवाइड करेंगे इक्वेशन सेकेंड से, तो हमारा C P और M P में रेशियो निकल जाएगा। तो वही चीज़ लिख लेंगे यहाँ पे हम, dividing C P by M P, we get क्या मिलेगा, देखिए C P से यदि M P डिवाइड करेंगे तो यहाँ मिलेगा C P upon M P। तो यदि आप लेफ्ट हैंड साइड डिवाइड कर रहे हैं तो आपको राइट हैंड साइड भी डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब कि टू एक्स अपान थ्री को डिवाइड करना पड़ेगा डिवाइडेड बाई डिवीजन का साइन, और यहाँ पे हो जाएगा फोर एक्स अपान थ्री। अब ये डिवीजन साइन यदि हम चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में तो टू एक्स अपान थ्री तो ऐसे रहेगा। अब ये मल्टीप्लाई में यदि चेंज करेंगे तो ये उसके राइट साइड वाला जो नंबर होता है मतलब फोर एक्स अपान थ्री, इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब कि ऊपर हो जाएगा थ्री अपान नीचे हो जाएगा फोर एक्स। देखिए एक्स और एक्स कैंसिल आउट हो गया यहाँ पे, और थ्री वन जा थ्री यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, वन वन, और ये टू वन जा टू और ये टू टू जा फोर हो जाएगा, मतलब कि ऊपर क्या बचेगा वन इंटू वन मतलब वन बचा अपान नीचे क्या बचा वन इंटू टू मतलब टू बचा, मतलब इसी को लिख सकते हैं हम वन इस टू टू। तो यही आपका क्या है रेशियो है। तो इसका मतलब कि C P और M P का जो रेशियो होगा वो इतना होगा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं so C P is to M P is equal to one is to two. This is your answer. Okay, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि आप नए सब्सक्राइबर हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस हमेशा बनाता रहूँगा और आपके साथ में क्लास ट्वेल्व तक रहूँगा। और यदि आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आप जानते ही हैं, बिल्कुल आप दोस्तों को शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए ताकि मुझे कुछ इंस्पिरेशन मिलती रहे। आप लोग जब लाइक करते हैं और शेयर करते हैं तभी मुझे अच्छा लगता है और मुझे थोड़ा सा बनाने का और मन करता है। तो thank you so much, bye.